नमस्कार सिटी पोस्ट के स्खास पेसकस में आपका स्वागत है मैं हूँ सरकान प्रतिवस आपको पता है कि ये साल चुनावी साल है सभी पाटियां चुनाव के त्यारी बेजूट गई है और सबसे बड़ा मुद्दा है नागरिक्ता संसोधन कानून तो उसको लेकर एक तर अब से नागरिक्ता संसोधन कानून को लेकर भी अभियान चलाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि कि स्थर से देश के नागरिकों को पतंग और तबाह करने की साजिस चल रही है अभी मेरे साथ हैं जगदानाद जी आरजडी के प्रदेस सथाक चिंसे बात करते हैं आप प्रतिरोध की ताकतें खड़ी हो गए हैं अपनी शम्विधान को बचाने के लिए जो शम्विधान पर हामिला है उसके प्रतिरोध में आम जन धर्म शे अलग जातियों शे अलग भारतिय बन करके इस राष्ट के शम्विधान को बचाने के लिए शभी लोग एक चुट हो हमारे पुल्खों की मेहनत की बदावलत, परिश्रम की बदावलत, उस विरासत की हिफाज़त के लिए पूरी वारत की जनता एक साथ खड़ी है, धर्म और जाती, सभी इलाके छित्रियता को छोड़ कर, संभीधान की रक्षा के लिए समीलों की एक जुट हैं, और यही जनु यही बात इन लोगने आशाम में कहा था, और आज 25 ती शाल आशाम का बरबाद हो गया, जिस व्यक्ति ने प्रथम बार इस देश में, जिस इलाके में समस्या की रूप में उठाया था, उस छित्र और प्रदेश का नाम है आशाम, क्या बोला, मेरी जवानी खतम हो गए एक वर्त के सवाल पर, और वही वर्त के शवाल को अब देश में लागू करने वाले समझने की देश को कहा ले जाना चाहते हैं, 130 करोड आवादी की भीतर, आप घुश पैटियों की पहचान करना चाहते हैं, अभी आप ही ने कहा, कि हम लोगों ने 22 सबसे अधिक, पाकिस्तान से आए हुए लोगों को नागरिकता दी, किसको दिया, किसको नहीं दिया, ये तो भारत की जनताने सवाल नहीं उठाया, कौन रोक रहा था आपको, मतलब कोई न कोई कानून इस देश में था, इस कानून के मुताविक, लोगों को नागरिकता दी जाती थी, क्या प्रशन खड़ा था इस देश के शामने, जिसकी समस्या का समधान के लिए पागया आए हो, देश में कानून था, ये भारत की शरकार का description है, कि किसको वह नागरिकता दे या नहीं दे, कभी इस पर प्रशन तो देश का किसी व्यक्ती ने नहीं खड़ा किया, शेहम आप ही प्रशन क में और हल करने का वो रास्ता बना रहे हो, जिसे देश बरवादी के कगार पर चला जाएगा. कर रही है देश के शामने है, हो शकता है कागज पत्तर में कहीं पर ये लोग कुछ कर रहे होंगे, हम सब हो कुछ अनकारी नहीं है, नहीं है, देश के सामने शमश्या बन करके भी कभी अभी अभी इस नहीं आया, अभी भी कहा जा रहा है, किसने आपको रोका है कि देश की जन गड़ना आप मत कराएं, जन गड़ना तो हो रहा है, कोई आश्य नहीं सेक्ट उमिशाल से, जन गड़ना को किसने रोखा? आप हमेशा मतदाता सुची भी बनाते हो अनेको वार लोगों के भीच में आप जाते हो घरों में जाते हो लोगों से बात करते हो ग्रामीन लोगों से वहां के जिमवार लोगों से आप बाता करके ही आप जनगड़ना या मतदाता सुची बनाते हो मैं नहीं समझता हूँ कि क्या ऐसे सुचियों में कुछी विदेशी का नाम Dرج होता है क्या और विदेशी का नाम अधि दर जिय आज तक नहीं है तो उनके निस्कासन के किस प्रक्रिया में आप जा रहे हो लोग एक सवाल उठा रहे हैं तो क्या ऐसे भीदोईशी लोगों से, जिने आप निर्वाजी सरकार हो क्या, तो क्या एक बार कहते हो, यह भरमशाला नहीं है भारत जिसे जो आकर के यहां पर डेरा डाल दे, लहीं सिरिमान मोदी परदान मंत्री जी एक काशाई खाना भी नहीं है, जिसका चाहो आप गरदन पकड़के काट तो, पहचान हो, लहीं पहचान के लिए आप एक सो तीस करोड लोगों को आप खड़ा करोगे लाइन में, उनकी घरों में जाकर के उनसे स्वैम उनके नहीं उ करोड जनता के पास कोई दस्तवेज नहीं है, शिवा राशन काड़ पाता होगा तो, आधार काड़ भी हो शकता है, बना दिया हो आप, लेकिन आप जो ही मानोगे भूमी शंबंदी दस्तवेज, जिसके आधार पर तै करोगे कि आपके खांदान का पुर्खा भारती है था अन्रेस्ट पैदा करोगे अधी हम भरम फैला रहे हैं, थोड़े दिर के लिए, तो मौका किश ने दिया, तुम सफाई दो, सबसा सवाल था, ये सवाल ही नहीं था, ना भरम के रूप ना सफाई के रूप, हैं तो दे रहे हैं कि मागरिक्ता देने के लिए नागरिक्ता का आप ही कह रहे हूं अने को लोगों को दिया जा रहा है और ये सन 47 से दिया जा रहा है किसने रोका कभी रोका इस पर किसी ने सवाल उठाया क्या हमें नागरिकता आप नहीं दे रहे हैं भारत के कानून और संबीदान के मताबिक यह प्रस्ट था भारत के शाम ने भाजापा कि मित्रों यही ते बतादो इस प्रस्ट को तुमने खड़ा किया है यह प्रस्ट कभी था ही नहीं नागरिक्ता देने का कानून हसराष्ट में है और भारत के शम्विदान में धर्म के अधार पर भेदवा नहीं करना है पहली बार इस नागरिक्ता कानून में धर्म की अधार पर आपने भेदवाब किया और एक बार जब मैं अनेकों बार कह चुका हो कह रहा हूं जब भारत की शंभिदान की प्रस्तावना प्रेमल पर आप चूट कर दिया धर्म निर्पेक्षिता सब्द पर चूट कर दिया धर्म निर्पेक्षिता कहो पंत निर्पेक्षिता कहो बात वेकी है उस पिर आपने चूट कर दिया और क्या कह दिया हम देंगे इनको इनको नहीं देंगे ये प्रस्त द्वाब ने खड़ा कर दिया क्यों संभीधान के बाहर जाकर क्या आपकाम किया संभीधान बचाने के लिए आज बारत की जनता कड़ी है कल तो धर्म की आधार पर एक देश को बांट भी दोगे फिर एक राष्ट दो राष्ट बना डालोगे आप हो तो आखी सावरकर की संतान अब हो तो सावरकर को ही बीर मानने वाले लोग अब हो तो नाथू रामगर्ण से की अवलाद जिसने महत्मा गांधी की हत्या किये और हत्या का कारण किया तो यही हिंदू और मुशल्मान फिर आपने हिंदू मुशल्मान सब्द को गढ़ करके इस मुल्क को आपने बेशैन कर दिया तो आपने सुन लिया विजेपी के नेता जो आरोप लगा रहे थे भिपक्ष पर अफवा फैलाने का देश को तंग और तबाह करने का उन सारे लवालों का जबाब जक्तानन सिंग ने दे दिया है अगर इनका जबाब आपको पसंद आए तो इस वीडियो को खूब स्टेर करिए दोस्तों के साथ अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कियाद कर लिजिए आपका सहयोग समर्थन लगतार मिलना है इसे बनाए रखेगा